आखूआ फ़ी पहाड गिर गया और हो हिं पहाड कोई गिर आए पाड़ पूरा जाल से बांधा गरा है ड्या को अभी देखे पहाड गिर शकता और दर निचे गाड़ी भी खाइक अंदर जा सकता है आपैद पुलीस वाले यहां पर रोका था हटाँ यहां पर पता है तो यहां पर लग रहा है अपना कवर पैसा भी कमाई हो रहा है तो अभी अब बहुत सब्सक्रेबर भाई इदर भी सब्सक्रेबर मिले हैं कैसे हो बढ़े हैं अब जम्बू से निकलने के मता आगे का सफर कंटीनु अपना हो चुका है मतलब रात को एंटर करने के बाद जैंड के में चली रहते जम्बू के तरव आगे बढ़ी रहते तो रास्ते में नीन आ रहा था सो गए अब जाके सफर कंटीनू करेंगे अभी जहां पर रुके हैं यहां से जम्बू का सफर सिर्पर सिर्फ 35 किलो मीटर का है और यह हाइवे देख सकते हैं बॉडर से सीधा हाइव एक तम जा रहा था तो एक पेट्रोल पॉम था इदरी गाड़ी को साइट में लगा के रेश कर रहे थे और आज हम यहां पर पहुंच जाएंगे ठीक है पठान कोट कालम पार किये हैं पठान कोट करने के बाद आज हम जम्बू में लेकिन जम्बू में जम्बू है पहुंचे निए 35 करोंटर दूर है थंड तो एक नमबर का है लेकिन यार खुसकबरी है कि हलका सा देखो सुरज भगवान निकले हलका सा यह देखो भाई देख रहो तो इदर बहुत थंड़ा है बहुत थंड़ा है वहाई हालत खराब हो तो जम्बू आगे बंड़ने से पहले पेट्रोल पम पे रुका ही थे हमने सोचे कि चलो डीजल टांग फिर से फूल कर वा लेते हैं क्योंकि अबना ना फंड़ा लाग है डीजल टेंग हमेसा फूल रख रहे है emote प्धां किख को ठीट लग रहा हैना क्या ही बता है तीन नंबर के चार नंबर लग जह रहा है इतना टाइट लग रहा है हुटा चो कियर ओल撲 उना पुरा जंज यहां पर जिए शुल टाइश зर लला दंशे है पूरा कही पर रोट कुछ भी खराब नहीं मिला लेकिन जब जमू में एंटर किये हैं यहां पर रोट का काम चल ला है आने वाले दिनों में यह जो मार्केट है जम्बू 25 किलोमेटर आगे है 25 किलोमेटर जम्बू चलेंगे उसका वहाई जाकर चाय पीएंगे क्योंकि रात को तो नहीं आ गया था ने तो रात को हम लोग जम्बू क्या हाइवे तयार हो रहा है वहाई एक नंबर घाथ भईव यह पर लिखाथा साम्बा चेक पोश्ट थो संबा चेक पोश्ट सबरक्रों किया रोड है यहां पर नहर मतलब बहुत सारा ऐससे में नहर है हम लह नहरा ही जो भरत कर पानी गिर कर आता हो गा वह तो यहां पर देख यह क्या वह यह दिख सकते हैं ऑक कि बाकि इस ट्रीप में जो हम चल रहे ना भाई इस ट्रीप में आप लोग के माइंड में क्या क्या चीज़े आ रहा है वह आप लोग कॉमेंट बाक्स में जरूर लिखिए ताकि हम पढ़े और हमें अच्छा लगे बाई कोशिस करना अच्छा जो कॉमेंड करो यार हिम्मत परहाएं क्योंकि अभी लेल लका का टूर हम लोगा बागी है आभिका लोग का छ्मीर के तरफ स्रीनगर के तरफ आगे बढ़ी रहे हैं यह सीधा जाला है जब्य हम लोग को इधर जाना है यह जाएगा स्रीनगार के तो इस ऊहां तो यह बाई जाम्ब्य है ग्राऑक्ष tapping हमारा सुरक्षा पुरा देश का सुरक्षा इनके कंदे पर होता है तो हमारे एक भाई देख सकते हैं आपके और अच्छा नाम आपका भूल गया है तो भाई कल हमको मिलेते पंजाब में कौन सा बॉडर था हो लखनपूर बॉडर भूल याते है ना पहली वार आए ना तो ल स्रीनकर चला जागा यह कौन सा जगा है जंबू में हम लोग आ चुके है तो चलिए पूरा इदर का कुछ विव ऐसा है भाई यह देखो अभी चलेंगे तो ला भाई की साथ में चाय पिएंगे उसको फिर कंटीनू सफर करेंगा आगे का तो फिलाल हम लोग ट्रक पार्कि यहां से ले के लिए यहां से ले के लिए या फिर श्रीनकर के लिए सब माल भी भरते हैं देख सकते हैं पुरा एक लाइन जहां पर गाड़ियां पुरा खड़े हैं यह देखो अब कर दो है अब कर दो है कि अब कर दो है कि अब वाइव यह देख रहूं यह सब ओल्ड गाडियां है वहीं टाटा की गाड़ी करना कोई जबाब नहीं मतलब कितना भी चला लो रगड़ लोग कुछ होने वाला नहीं है पॉसन गाड़ी भी चला रहा है इस्टेरिंग हम छोड़े होएं यह देखो साइड लगा लिया वाई ट्रक पार्किंग में यह भाई लोग का गाड़ी 14 टायरा कैसे हो भाई बढ़िया है गाड़ी देखके पैचान गए हां जी काशी एक्ष्प्रेस देखा अरी वाई सा बहुत आठेके निकार मिल्ला बहुत अच्छा लग रहा है तो यहां पे हैं एक वोगो शानन है जर्मानल देखके लूसन पर चलिए पैसा बहूं अच्छा लगशा ड़ाए हमको लगी नहीं रहा है जैसा लग रहा है बनार्स पैटशते वी व्लोगुन कर रहे है कुछ ऐ नहीं से कुछ अपने गाडी में भी लगाना है यह धीदिखो इससे क्या एकाए कि ठंड नहीं गुशेगा तो जो टेंपरेचर अपना हो में रहा तो यहां पर रखा करें अपने गाडी में ताकि रेडिवाट्र में जादा ठंड ना हो और गाड़ी टाइम टू इपर इस ट तो अभी हम लोग जा रहे हैं अपने रेडियो आटर में वह पड़दा लगाने के लिए भाई लोग बोले रेडियो आटर में पड़दा लगा की जाईए क्योंकि वहां बहुत प्रॉब्लम होने वाला है तो देखते हैं पहले पड़दा लगवाते फिर सबर करतें कंटेनि देखते हैं धन्यवाद धन्यवाद लव्यू तो अभी बहुत सब्सक्रेबर भाई इधर भी कुछ सब्सक्रेबर मिले हैं कैसे हो बढ़िया अब गाड़ी में बैठे हुए है सब सो रहे हैं और हम लोग अभी अपने गाड़ी का जो बताए था ना यह बनवाना था में त अब है माभ लिया जा रहा है कि किस तरीके से ना है की कि सब्सक्राइब अजिए और वृट और कवर का कवर अपना बनना हो चुका इससि काम रूप तो देड़ी वाटर कवर इसलिए बनवाना पड़ रहा है कि वहाँ पे बरब गिर रहा है और जो थंडा हुआ है ना वो रेडिवाटर में घुस्में के बाद कुलेंड को जाम कर सकता और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो सकता इसी वज़े से रेड़ी वाटर ज्यादा अब बनट को क्या जा रहा है बंद चलो भाई अभी नहीं हुआ अच्छी से जोड़ चोड़ा है और बताते हैं फिलाल अभी इस जगह पे हम पहुंचे हैं जम्बू अभी यहां से अब यहां पर जाना है स्री नगर ठीक है अब यहां का सफर अब कंटीनू करेंगे और य अब यहां लगा रहा है कुछ कुछ कमियां है हम लोग पहली बार सफर पर निकले इतना लंबा तो इसलिए हमने जो समझ में बनवा दिया लोग निकली है कितना अच्छा दे रहे चेंज तो भाई लोग ने पुरा रास्ता बता दिया कोई टेंसन नहीं है तो अभी निकलत आगे का सफर कंटीनू अपने हो चुका है और यह देख सकते हैं पुरा यह घसकने वाला पहाड़ है आप लोगों को याद होगा एक पर काटमांडू के पास हम गहे थे तो वहाँ पे सेम पहाड़ था घसकने वाला यह देखो पूरा मट्टी और गोल गोल पत्थर है पूरा घसकने वाला यह सब होता है अब यार क्या थार यार पूरा देखरो लगवा कि पूरा बाहर करवा दिया है बड़े बड़े चक्के बाई साव ऐसा लगए कि कहीं यूद लड़ने जा रहा है यह देखो भाई यह देखो भाई गाजब लग रहा है यार भाई दीन बन गया यार बस यही का वियू से दीन बन गया तो आगे क्या होगा सोचो अभी आप लोग को आगे क्या क्या दिखाने वाले सोचो वाई यह देखो यह चेक करो कि अधर का वियू देखो भाई कितना खुब्सूरत है तो हम लोग आ चुके गंगा ब्रीज के उपर जो बरब गल के आता है भाई इसी नदी के निच्चे से हमको लगता आता होगा कंफर्म नहीं है लेकिन हमें लेरा कि दरी से आता होगा तब पहुंच चुके यह जंबू जू देख सकते हैं भाई सेफ ड्राइब यार सेफ ड्राइब देख रहे हो खतरनाक सीन हो गया ड्राइबर साफ के साथ मैं वाई साफ आराम से आओ यार कोई बाहर से गाड़ी आरो प्लीज आराम से आओ देख के आओ नए रोट पर कुछ भी समझ में नहीं आता हम तो बहुत आराम से चला रहे हैं यार अगर बढ़ी रहते जूस पिने का मन कर गया यार क्यूंकि पीट में थोला गयास बना रहे हैं पता नहीं तो किन्नु हमने खड़िदा था पंजाब से तो बहुत दिया बहुत अब यहां पीने जा रहे हैं यहां पर बना रहे हैं अमर नाथ यात्रा के लिए भी यही वाला रोड जाता है इसी रोड से आप लोग हो कही गुजरते होंगे कौन-कौन और अमर नाथ यात्रा कंप्लेट कर चुका है कॉमेंट करके बताईएगा और हम लोग यह प्लानिंग कर रहे हैं कि आते टाइम बैस्टों देभी मंदिर भी जाएंगे कट्रा में देखते हैं अगर माता जी बुलाएंगे तो जरूर जाएंगे दर्सन करके यह कि अधर का व्यूं कुछ बहुत खतरनाक है दोनों पहाड को काट के बीच में से रस्ता बनाया गया है जो टोल प्लाजा पहुच चुक है जम्बू के आगे जब घाटी पर चलेंगे टोल पड़ेगा टोल पार करते हैं वह कि फाइनली वाई टेनल के अंदर एंट्री कर रहें टेनल टेनल मज़े आगे बहुच आ चुके टेनल के अंदर अब निकल चुके बहार ऊपर पहाड़े बाई निच्चे चे टेनल निकला आयर मलब लाइब का पहला एक्स्परियेंस मेरा कि फिर से एक तरनल आ चुका है यह तीसरा टनल है भाई तीसरे बाले में गुच गया तीसरे से निकलते ही चोठा भी आ गया और भाई टनल इसने बनाया गया कि पहाड़ को काटन कि आना पड़े यह देखो ऐसे लोगों कि क्या करता है भाई यहां के ट्राइबर जो है कुछ कुछ ट्राइबर तुरंग गाड़ी ब्रेक माट देते तोड़ा द्यान से चलाईए पीछे गाड़ी बालता और यह काफी लंबा टानल है देख सकते हैं सबसे बड़ा चीज ह तक बासे लिखें के उपर पहाड़ और नीचे टरनल हम लोग पाहड़ केकर निचे से जा रहे हैं कि पहाड़ काटने में बहुत महीरत लगत लगता है इसी वैसे सरकार ने नीचे-चे रास्ता प्रादीया है और यहां पर देखो इस टर्लबाने रस्ता मतल़ा दिया है द यहां पर बंदर भी बहुत देखके चलाईए दुरगटना ना हो तो यहां पर ट्राफिक लाइट भी चलना है लेकिन बाई कुछ-कुछ अजीबो गरीब ट्राफिक लाइट लग रास्ते भर में पुरा यहां पर आर्मी वाले भी खड़े हैं ताकि किसो कोई परिशानी ना हो भाई जो पहाड का चोटी यह वहां पर गिरा बरफ और भाएंकर बरफ गिरा है लेकिन आप लोग को हमारे गोप्रो से नहीं दिखेगा क्यूंकि गोप्रो में जूमिंग का सिस्टम तो है लेकि अभी हम जूम करके दिखा नहीं पाएंगे देखिए पूरा बरफ गिरा है उदंपूर हम लोग और उदंपूर का जो में सिटी है सिटी में जाने के लिए रस्ता कड़ गिया है लेकिन हम लोग को तो में जाना है आईवे पे और यह कुछ उदंपूर का एरिया है अधर बसे हुए है जो पहाड के उपर सब गर बनाए हुए है जाता कहां से रास्ता कहां से वाई पूरा पहाड के उपर उपर घार समें समें छोटा चोटा लेकिन बहुत बड़ा बड़ा है यार देखो कि तो यह अभी हमें पूलीस वाले नहां पर रोका था यहां पर पता नहीं चेक पोस्ट है कि क्या है देख सकते हैं यह वाला व्यू कौन सा पर बड़नेवाला यहां पर यहां से दिखा रहा है क्या पढ़ने यहां पर नजाए नहीं पहन है nou तो यहां पर साथ बर्दी भी पहन के गाड़ी चलाना होता है इसके बार मुझे नहीं था तो आप लोगो बता दें अभी लगता है फिर से टनल पड़ेगा मतलब यह जो पहाड देख रहो ना इस पहाड के अंदर से रोड है हम लोगों को निकलना है भाई खतरनाक सीने यार मजा आगे आज यार मजा वाई साहब लाइब का फ़र्स्ट एक्स्प्रियेंस वह यह देखो वाई यह लगता है सबसे बड़ा बड़ा टनल है इसके अंदर पंखा पर सब कुछ लगा हुआ है सबसे बड़ा टनल है सबसे बड़ा टनल है सबसे बड़ा टनल है अच्छा लाइट चालू करके चलना था हमें पता ही नहीं वाई गाड़ी का लाइट भी चालू कर लिया है मैंने अच्छा पचास के ऊपर गाड़ी नहीं चलना था है इसके अंदर नेट्वर्क भी नहीं आता है ठीक है ऑक्सिजन के लिए जगा जगा पर पूरा पंखा लगा गया है पूरा गर्मी है इसके अंदर भाइंकर गर्मी लग रहा है इसके अंदर भाइंकर लगने राम कस्मीर के अंदर अब लोगों को बताएंगे कितना किलोमेटर का टोटल यह टैनल है पहले बाहर निकलते हैं कि फाइनली वाई साब निकल पड़े हम लोग बाहर यह देखो बाहर निकलते ही कुछ लुक ऐसा आएगा यह देखो यह यह पूरा इसी के निच्चे से अब लोग आये वहाई मज़ किया यार पणति कि यह देखो अभी रहत को जाल से राज़ की दूब है कोई फुरा जाल से बादा जारा आज़ा आध्यको ताकि पहाड गीरें ना कोई छ्टिछ ओस नहीं देखरो पूरा पहाड में जाल लगा। अच्छे तबीके से और से अबेरा इतना खदनाक रोड में तो नहीं चले थे इसके पहले कभी हम पिर से सिंगल रोड में आगा है हम लोग देख सकते हैं पूरा निच्छे खाई है यह लगो लगता कुछ सब्सक्रेबर भाई थे हैं है लो कर रहे थे यह पूरा निच्छे खाई है अब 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 प्लानिक कर रहे हैं तो आना तो देख लाख के आना वीडियो मेरा देख के आना किस तरके से रोड है आरेक्षी बताएंगा आप लोग यह तो को पूरा मट्टी का पहाण आ गया मतलब है पहाण गल चुका है देख रहे हो कब गीर जाए कोई ठीक नहीं ह इधर से पहाण गिर सकता है और दर निचे गाड़ी भी खाई के अंदर जा सकता है यह देखो और यहां पर देखो कस्मेरी भाई एपल लेके जा रहे है पुरा एपल वाली गाड़ी है यह सब पीछे बार जो टर्नल था वह आठ किलोमेटर का था हम लोग वहां से दो चार किलोमेटर आगे बढ़े थे फिर से एक नया टर्नल के अंदर घुज गये मतलब यह एक डम नया टर्नल बना है पूरा काम इसका ओके नहीं हुआ है पूरा देखरों लाइड भी इसके अंदर पधः दिख रहा है यह पूरा पत्तर अभी मठी का भी पहाड दिखा था वाइड बिच में और और चाला आप भी दह यह तो वहीं है अमरनात यहातरा आ लिखा था वेलकम टू अमरनाथ यात्रा है पुरा बरफ दिखने लगा हमको यहां से अच्छा कासा बरफ चालू हो गया थोड़ा सा आगे बढ़ती आप लोगों दिखाते हैं पर अब और बर्फ देखिए वहां गिरा आप लोगों दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है कॉमे तो पीछे देख सकते हैं नया टनल बनाया जा रहा है यह पुरा नया टनल बनाया यह चलू जाएगा तो हम लोगों को यह रास्ता से नहीं आना पड़ेगा पिर सीदा अंदर अंदर पुरा यह पार पार करवा कि उस पार निकाल देगा भाई गाजा मया आ रहा है खतरनाक और यह देखो पंडाय टनल यह देखो पुरा पार के अंदर से पुरा टनल आया हुआ है ओ भाई यहां पर टनल टूट भी गया है यह वाला यह पुरा पहार से दबके टूट गया यह वाला टनल फिर नया निकाला जा रहा कोई देखो पूरा टूट गया है ओ भाई सहाब वहाई खतरनाक सीन यार लग गया थोड़ा सा जाम यहां पर थोड़ा सा जाम लगा हुआ है अच्छा चेक पोस्ट है वहाई चेक पोस्ट है चेकिन चल ला है यहां पर और यह गड़ी देखो कितना मस लग रहा है हम लोग फिर से नीचे उतर रहे है थोड़ा थोड़ा यहां रोड का भी काम चल ला है देख लो पुरा रोड थोड़ा क्या पुरा बनाया जा रहा है रोड अगाम चौचक वाला ओ भाई सहाब चेक कर रहे हो भाई खतरनाक सी न्यार यह देखो यह बंदा टानल वाला रोड यह उपर से आएगा रोड दिखें निच्छे वाला रोड फिर ब्लाग हो जाएगा देखो पुरा फॉर्लेंड बनेगा यहां तो फिलाल सी नेगर का पूरा फुल व्लॉग आपको नेक्स व्लॉग बता चलिए आएगा क्यूंकि अभी हम लोग थोड़ा चाय पानी करने के रुके हो हैं यह व्लॉग काफी लंबा होने वाला है और हो भी गया इसी वाइसे एंड कर रहे हैं और इसका सेकेंड वाले प पहाण के साथ तब तक क्लिए बाइबाइब चाहिंद लभी गाइस